देखिए, हेलो बेटा जी, कैसे हैं आप सभी। अब जो कॉन्सेप्ट हम सीखेंगे वो है sum of first n terms of an A P. A P के अंदर शुरू की फर्स्ट टर्म्स का सम निकालना, फर्स्ट एन टर्म्स का। जैसे कि एस एन का जो फॉर्मूला होगा वो याद करते हैं, n by two two a plus n minus one into done, जिसे हम n by two a plus l भी कह सकते हैं लास्ट टर्म, क्योंकि टू ए को a plus a n minus one into d कह दूंगा, जो कि बाई डिफॉल्ट क्या कहलाएगा, एल।
Two two A plus N minus one D.
एक तरह से आपको एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मान के चलो एक क्वेश्चन लिखा two five eight dash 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 करता हूँ और मैंने कहा find sum of first twenty terms. तो एक चीज बताओ, मैं बिना ट्वेंटी टर्म्स लिखे उनका सम बता सकता हूँ क्या? कैसे बता सकता हूँ? चलो पहले वो देखते हैं। तो इसने बोला sum of first twenty terms, sum of sum of word जोड़ देगा तो फिर ए एन की तरह नहीं करेंगे, ठीक है। तो फॉर्मूला लगाएंगे n by two two a plus n minus one into d. सब याद कर लीजिए, एस एन का फॉर्मूला क्या है, sum of first n terms किसके अंदर, ए पी के अंदर। ए पी के अंदर sum of first n terms का फॉर्मूला क्या है, बोलो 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 सभी, n by two two a plus n minus one into d,
N by two two A plus
n minus one into d. तो ए क्या है चलो इस क्वेश्चन में अभी देखते हैं।
Sir seventy one.
ए की वैल्यू क्या है बेटा,
question.
To, दिख रहा है, बोलो हाँ, ठीक है। ए की वैल्यू क्या है टू, डी की वैल्यू क्या आएगी फाइव माइनस टू, तो जो कि क्या हो गई थ्री, बोलो हाँ। फिर S twenty, S N, S N का फॉर्मूला होता है n by two two a plus n minus one into d, done, बोलो हाँ। तो एन क्या आएगा ट्वेंटी, क्योंकि S twenty निकालना है, तो twenty by two, two a की जगह टू आ गया, twenty minus one into d की वैल्यू थ्री आ गई।
Twenty.
तो कैलकुलेशन जब करेंगे तो कितना आएगा बेटा, ten four nineteen into three, तो टेन इंटू फोर प्लस, पहले इंटू होती है फिर प्लस होता है, nine three twenty seven two three one जा थ्री और two fifty seven sixty one, तो छः सौ दस आंसर आया क्या बेटा?
Fifty seven.
Yes sir.
ठीक है बेटा, आया समझ सभी को?
चलिए अब मैं एक क्वेश्चन लिखने जा रहा हूँ जिसे ध्यान से समझने की कोशिश करना। इस तरीके से हमारी NCERT में क्वेश्चन दिए भी गए हैं बुक के अंदर, ठीक है। तो क्या आप सभी तैयार है? बोलो हाँ। चलिए तो जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे, पेज को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, find two digit, find the sum of two digit natural, find the sum of two digit natural numbers which is divisible by three. पहले छोटा क्वेश्चन लेते हैं। तो आपके माइंड में क्या आया? पहला नंबर टू डिजिट भी होना चाहिए, नेचुरल नंबर भी होना चाहिए और थ्री से डिविजिबल भी होना चाहिए। पर क्वेश्चन पूछा गया है कि उनका सम बताना है। क्वेश्चन क्लियर है? बोलो हाँ।
Yes sir.
तो चलो बताओ क्या आएगा। पहला नंबर क्या आएगा,
Twelve,
Twelve,
उससे अगला नंबर क्या आएगा,
fifteen,
fifteen,
उससे अगला नंबर क्या आएगा,
eighteen,
eighteen.
फिर लास्ट नंबर क्या आएगा, last number
ninety nine.
Ninety nine. शाबाश। तो डायरेक्ट हम सबसे पहले तो n पता करेंगे। A क्या है हमारा ट्वेल्व, d क्या है फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व यानी थ्री है d। अगर मुझे लास्ट टर्म पता है तो a plus n minus one into d करके नाइन्टी नाइन वैल्यू पता थी, a पता था, n नहीं पता था, तभी हम एस एन नहीं निकाल पा रहे क्योंकि एस एन का फॉर्मूला होता है एन बाई टू। एक तो होता है a plus L वाला भी या two two a plus n minus one into d भी लगा सकता हूँ, है ना। तो यहाँ पे क्या आया ninety nine twelve plus d की वैल्यू थ्री, तो three n minus three तो
Sir into D तो करा ही नहीं है आपने।
कर रहा है बेटा,
तो यही।
कर रखा है ना।
हेलो, क्या सही है? नंबर तीस आए हैं। फिर thirty divide by two, A twelve, L की value ninety nine, fifteen into एक सौ ग्यारह, नौ दो ग्यारह, एक नौ दस और एक ग्यारह, एक सौ ग्यारह, वन फाइव की वन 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 में five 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 one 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 five six six one. तो आंसर क्या सभी का वन सिक्स सिक्स फाइव आया है? बोलो, सबको समझ आया क्या करा है मैंने?
Yes sir. Yes.
चलो मैं एक क्वेश्चन देता हूँ, वो करना आप। क्या आप सभी तैयार है? बोलो हाँ। Find the sum of sum of two digit number which is divisible by seven.
Yes.
Find the sum of three digit number which is divisible by four ले लेता हूँ। चलो करिए, सभी करके दिखाइए, आंसर मैच करेंगे जस्ट अभी। जैसा कि बेटा जी देख पा रहे होंगे आप सभी ने जो सॉल्व करा है, तो मेरे पास जो आंसर्स आप सभी की तरफ से आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू के और क्वेश्चन नंबर थ्री के। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर आया है वो क्या है बेटा, क्या है बोलो, जल्दी बोलो आप सभी का
Seven twenty eight. Question number two का सर आया है one two three three zero.
मेरा आ रहा है ट्वेंटी एट।
है ना, और थ्री का, इसका थ्री का इसका इसका तीसरे का क्या है
Sir three का है one two three three double zero.
one two three three double zero, यानी कि one lakh twenty three thousand three hundred है ना।
Yes sir.
ये समझ आया पहले?
Yes.
उम्मीद करता हूँ पहले आप ना NCERT की नाइन पॉइंट टू एक्सरसाइज को मैक्सिमम करने की कोशिश कीजिएगा, इसमें काफ़ी सारे डाउट्स आएंगे आपके, तो मैं नेक्स्ट क्लास में उसे कवर करूँगा कल की। आज प्लीज़ पहले शुरू कर दीजिए अपनी तरफ से, ठीक है, क्योंकि थोड़ा बहुत आपने ये वाला कॉन्सेप्ट देखा हुआ है, तो इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि पहले आप सभी एक बार ट्राई करेंगे, उसके बाद नाइन पॉइंट टू में जो भी डाउट्स आएंगे कल की क्लास में मैं शेयर करूंगा। टेक केयर, ठीक है बेटा, bye bye, Radhe Radhe.
Thank you.
Okay बेटा, ओके बाय, राधे राधे।